हेलो फ्रेंड, आज हम बनाएँगे पनीर मटर की सब्ज़ी। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। बहुत आसान है और सिंपल सी है। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर मटर छीली, टमाटर, प्याज, हरी मिर्च, अदरक, लहसुन और धनिया पत्ती कट कर ली है और पनीर को हमने कट कर लिया है। और कढ़ाई में हमें डालना है तेल और इसके बाद हम डालेंगे प्याज और प्याज को हम फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने हल्का हल्का पकने के लिए रख दिया है। इसके बाद लहसुन, अदरक, प्याज, हरी मिर्च सारा डाल देना है और इसको थोड़ा हल्का पका लेना है। आपको पूरी तरह से इसे नहीं पकाना है। हमें इस तरह से पकाना है, इनका कच्चापन चला जाए। और इसके बाद हम टमाटर डाल देंगे और टमाटर को भी इसमें फ्राई कर लेना है। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा नमक डाल दिया है ताकि ये टमाटर जल्दी से पक जाए। तो दोस्तों हमारा यहाँ देखिए फ्राई हो चुका है, हमने आधा पका लिया है, पूरी तरह से नहीं पकाना है। इसके बाद हम डालेंगे जार में। और मैंने यहाँ पर कुछ लाल मिर्च, गरम मसाला, हल्दी पाउडर और यहाँ पर धनिया पाउडर डाल दिया है। और एक साथ मैंने इसको पीस लिया है, आप चाहे तो अलग-अलग करके पीस ले। इसके बाद हम देखिए पनीर को हम फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर हम पनीर को अच्छे से तेल में फ्राई कर लेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दे ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। यहाँ पर हमने थोड़ा तेल डाला है, इसके बाद जीरा डाल दिया है, तेज़पत्ता, और इन्हें डालने के बाद पकने के बाद हम जो पिसा हुआ मसाला है उसको हम डाल देंगे। और जो मिक्सी के जार में मैं अभी मसाला लगा हुआ है तो हम उसे भी धो के डाल देंगे। तो अब हम इसे देखिए पकने देंगे। मैंने यहाँ पर थोड़ा पानी डाल दिया क्योंकि मसाले में पकने में थोड़ा टाइम लगेगा। तो आप देख सकते हैं हमें मसाला तब तक पकाना जब तक इनका तेल बाहर ना आ जाए मसाले से या अलग दिखने ना लगे। तो यहाँ देख सकते हैं कि आप हमारा मसाला पक चुका है, तेल अलग हो चुका है मसाले से। तो अब हम यहाँ पर डाल देंगे मटर और थोड़ी देर मटर को इसमें अच्छे से मिक्स करके पका लेंगे। इसके बाद हमें डालना है पनीर। पनीर को मसाले में अच्छे से कर देना है मिक्स। आपको थोड़ी देर इसे ऐसे ही पका लेना मसाले के साथ। इसके बाद आप डाल दें इसमें पानी। मैंने यहाँ पर एक गिलास पानी डाल दिया है। आप जिस तरह हिसाब से आपको रसा चाहिए उस हिसाब से आप डाल दें। यहाँ पर मैंने स्वाद अनुसार एक चम्मच नमक डाल दिया है और इसको हाई गैस पर पका लेंगे। अब हमें इसे अच्छे से पका लेना है। मैंने यहाँ पर 10 मिनट के लिए पकने के लिए रख दिया था। देखिए हमारी पनीर पक के तैयार हो चुकी है। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि हमारी सब्ज़ी कितनी अच्छी टेस्टी बनी है। यहाँ पर मैंने धनिया पत्ती डाल दी है। तो आप इसे पनीर को सर्व कर सकते हैं। और हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। तो आपने देखा कि कितना आसान है पनीर की मटर की सब्ज़ी बनाना। तो हमारी वीडियो।